Hello student, welcome back DK sir classes. बाबू ये देख सकते हैं 2024 का जीव विज्ञान का viral paper लेके आ चुके हैं। इस पेपर को अच्छे से पढ़ के चले जाना बाबू, मात्र ये आपके पास रात का ही समय है और इस पेपर को अच्छे से पढ़ के जाते हैं बाबू तो 70 में से मैं कह रहा हूँ गारंटी कि आप अड़सठ फोड़ के आएँगे एक कदम, क्योंकि आज की इस वीडियो में viral paper को रखा गया है और एक एक क्वेश्चन का सोल्यूशन जो है देख लीजिए कैसे लिख के आना कॉपी में, कितना लंबा लिखना है, कितना मतलब ज्यादा आपको लंबा भी नहीं लिखना है, पूरा सटीक तैयारी इस वीडियो में इस पूरे पेपर का सॉल्यूशन के साथ बाबू एकदम अड़सठ नंबर फोड़ के आएँगे 29 तारीख को, ठीक है ना, 29 फरवरी को एकदम फोड़ के आएँगे। अच्छे से इसको तैयार करके चले जाना। आपसे यही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिए, एक एक क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट कर लीजिए बाबू, क्योंकि 29 तारीख को इसी में से क्वेश्चन छप के आएगा, अच्छे से टकराएगा क्वेश्चन तो आपका दिमाग जो एकदम खुश हो जाएगा। वीडियो को प्यारा सा लाइक कर दीजिए, चैनल पर तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। सेम जैसे आप हिंदी का पेपर दिए थे ना, वैसे ही इसमें भी आपका तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय मिलेगा। तीन घंटे पंद्रह मिनट में करेंगे, लेकिन इसमें सत्तर नंबर का ही पूर्णांक रहेगा। कितने नंबर का प्यारे स्टूडेंट? सत्तर नंबर का ही रहेगा। तीस नंबर तो आपको वहां से यानी प्रैक्टिकल से कॉलेज के थ्रू मिल ही जाएगा, तो इसमें चिंता करने की बात नहीं है। लेकिन लिखित परीक्षा से आपको सत्तर लाना है भाई, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। आइए एक एक क्वेश्चन को यहाँ से समझाते हुए स्टार्ट करेंगे। अब बहुत सारे बच्चे गलती कर रहे हैं, हिंदी में भी गलती ये किए थे कि बिना नोट पढ़े हुए, बिना नोट पढ़े हुए क्वेश्चन लगाना शुरू किए। इससे क्या घाटा है आपको अभी तुरंत मालूम चलेगा इस वीडियो में, ध्यान दीजिएगा। जिससे लिखा है कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट बच्चों को यानी परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया गया, ठीक है भाई, लेकिन आपने तो पढ़ा नहीं, क्वेश्चन जल्दी जल्दी करना स्टार्ट किए, लेकिन आपको यही गलती हो गई कि कौन सा क्वेश्चन किस खंड से कितने भी करने हैं और ये जानकारी होना चाहिए। कोई बाय the way कोई क्वेश्चन गलती छाप के आ गया प्रिंट मतलब कि पेपर में, तो वो क्वेश्चन जो आपको गार्डिंग लिया होगा मास्टर, उससे बताना पड़ेगा कि सर ये क्वेश्चन गलती लग रहा है, लेकिन आपके पास समय उसी के लिए दिया है कि भाई पंद्रह मिनट में पेपर पढ़िए कि कौन सा प्रश्न लंबा है भाई, उसके हिसाब से आपको उसको ध्यान में रखना पड़ेगा कि इसमें समय इतना लगेगा तो उसके हिसाब से उसमें टाइम देंगे, इसलिए पंद्रह मिनट पेपर को अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। तब जाके यहां से निर्देश में क्या दिया है कि सभी प्रश्न अनिवार्य। देखिए जानकारी हो गया ना कि सब प्रश्न करना है, अगर एक भी क्वेश्चन बाबू छोड़ेंगे तो आपका नंबर पक्का कट जाएगा, इसलिए सभी प्रश्न करने के लिए निर्देश में जारी कर दिया है। इसके बाद आवश्यकता अनुसार अपने उत्तरों की पुष्टि नामांकित रेखा चित्रों द्वारा कीजिए। कह रहे इसमें बाबू कि जो भी आवश्यकता पड़ेगी रेखा चित्र बनाने की, वहां पे आपको रेखा चित्र बनाने हैं, अगर नहीं बनाएंगे केवल नामांकन करेंगे तो नंबर आधा ही मिलेगा, इसलिए ध्यान दीजिएगा। प्रत्येक प्रश्न के निर्धारित अंक उसके सामने दिया है कि हाँ ये प्रश्न एक नंबर का है, हाँ ये प्रश्न पांच नंबर का है, वो चीज यहाँ पे लिखी है लाइन में, ठीक। इसके बाद यहाँ से हमारा जर्नी जो है स्टार्ट होता है। सब लोग थम्स अप कर दीजिए, सब लोग लाइक कर दीजिए प्यारा से, और सब लोग ध्यान से एक एक क्वेश्चन को बहुत गहराई समझने की कोशिश करना, जैसे कि सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। चलिए प्यारे स्टूडेंट, क नंबर स्टार्ट होता है। लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पुष्प जो है नर जनन अंग का प्रतिनिधित्व करता है बाबू। देखिए यहाँ पे चार विकल्प दे रखा है और बोला है इसमें कि कौन सा ऐसा पुष्प है, कौन सा ऐसा फूल है भाई कि जो नर जनन अंग का प्रतिनिधित्व करता है, उसका जांच करता है, कैसे पता चलेगा? तो ये पुमंग पहला है, इसके बाद जयंग है, इसके बाद गुरु बीजाणुधानी, इसके बाद परागकण। तो आपको मैंने पहले ही बता रखा है कि पुमंग जो होता है पुष्प का, वो नर जनन अंग का क्या करता है प्यारे स्टूडेंट, क्या करता है बाबू, यानी कि उसका क्या करता है, प्रतिनिधित्व करता है। अच्छे से पढ़ लेना। अभी इसका पहले सोल्यूशन बहुविकल्पी का हो जाए, इसके बाद जो है एकदम धुआंधार क्वेश्चन जो आएगा सीधे पेपर में टकराएगा। आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिए एक एक क्वेश्चन को। ख नंबर देखिए प्यारे स्टूडेंट क्या लिखा है बाबू कि मनुष्य में संतान का लिंग निर्धारण होता है, किसके द्वारा होता है प्यारे स्टूडेंट? क नंबर लिखा है कि माँ के लिंग गुणसूत्र से होता है सर। यहाँ पे बी नंबर लिखा है कि अंडाणु के माप से होता है, और ग, तीसरा लिखा है शुक्राणु के माप से, और चौथा लिखा है ना भाई कि पिता के लिंग गुणसूत्र से होता है। तो सत्य है चौथा विकल्प। क्या होगा प्यारे स्टूडेंट? सत्य होगा चौथा विकल्प, क्योंकि पिताजी के लिंग गुणसूत्र से ही मनुष्य में संतान का लिंग का निर्धारण होता है। चौथा विकल्प सत्य है। आ जाए पेपर में ना तो टकरा जाए जब, तो सामना एकदम जबरदस्ती से करना, एक एक क्वेश्चन का सख्ती से आंसर देना। चलिए ग नंबर क्वेश्चन प्यारे स्टूडेंट, करेक्ट जेनेटिक इंजीनियरिंग का उपयोग होता है भाई। जेनेटिक इंजीनियरिंग जो होता है इसका उपयोग कहाँ कहाँ पे होता है, जिसे ऑप्शंस दे रखा है कि चिकित्सा में, कहाँ पे, चिकित्सा में भी होता है, कृषि में भी होता है इसका प्रयोग, और यहाँ पे इन दोनों यानी ए नंबर विकल्प और दो नंबर, इन दोनों में, और यहाँ पे किसी में भी नहीं। इसका मतलब कि ये दो तीसरा विकल्प जो दिख रहे हैं बाबू ये सत्य हो जाएगा, क्योंकि देखिए चिकित्सा में भी इसका प्रयोग किया जाता है और कृषि में, दोनों क्षेत्रों में इसका प्रयोग किया जाता है जेनेटिक इंजीनियरिंग का, इसलिए ये तीसरा विकल्प सत्य है, क्योंकि पहला और दूसरा को इसमें कंबाइन कर रखा है। अच्छे समझ लीजिए, एक एक क्वेश्चन जो है आपको बारूद की तरह घोल के पिला देते हैं, वहां पे जाएंगे ना तो सीधे फड़ाक यानी कि उड़ा के रख देंगे, कोई भी क्वेश्चन आपसे बचने वाला नहीं है। अच्छे से बस ध्यान से पढ़ लीजिएगा, आप लोग से रिक्वेस्ट है पूरा वॉच कीजिए। देखिए लाइकेन जो पारिस्थितिक अनुक्रम को प्रारंभ करने में सक्षम है, क्या है बाबू, सक्षम है, और वास्तव में ये क्या है, सहजीवी यानी कि सहचर्य है। ये प्रश्न जो है बहुविकल्पी चार ही आएगा, चौथा लास्ट हुआ है। जैसे कि विकल्प दे रखा है कि सवाल और जीवाणु, शैवाल और जीवाणु दे रखा, इसके बाद शैवाल और कवक। यहाँ पे जो दूसरा विकल्प देख रहे हैं बाबू यही सत्य है, क्योंकि शैवाल और कवक जो दोनों होते हैं ना, ये लाइकेन जो पारिस्थितिक अनुक्रमों को क्या करते हैं, प्रारंभ करने में सक्षम करता है, यही सहजीवी साहचर्य है। समझ में आ गया कौन सा है, शैवाल और कवक। बढ़िया से छाप देना पेपर में आ जाए तो। अगला क्वेश्चन बाबू ध्यान दीजिएगा, यहां से अति लघु स्टार्ट होता है। क्या स्टार्ट होता है प्यारे रसगुल्लो? अति लघु। 29 तारीख को जब ये सामने आएगा ना तो एक कदम अच्छे से कैसे लिखना है समझिए।
यहाँ पे एक दूसरा का क नंबर लिखा है प्यारे स्टूडेंट कि क्लाइनफेल्टर, क्या है क्लाइनफेल्टर एवं टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की कितनी संख्या होती है बाबू? अच्छे से इसको ध्यान दीजिए, इसका आंसर आपको अच्छे से पढ़ लेना है। जैसे कि ये उत्तर पूरा जो है इस पे छप के आ चुका है, आप लोग को यही वायरल कर दिया गया है। अच्छे से पढ़ के बस ध्यान से मेरी बात को अच्छे से समझ के जाना है, ठीक है। दूसरा का क देखिए कि क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में कुल जो होता है केंद्रक सैंतालीस इंटू चौवालीस प्लस एक्स एक्स वाई होता है और गुणसूत्र होता है। ये क्या होता है? गुणसूत्र होता है। अब लिखेंगे एवं टर्नर सिंड्रोम में कुल जो होता है 45, कितने होता है प्यारे स्टूडेंट? 45 गुणसूत्र होता है, जो कि 44 प्लस एक्स ये उपस्थित होता है गुणसूत्र। तो बस पूछेगा कि क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में कुल संख्या कितनी होती है गुणसूत्रों की, तो ये बता दीजिएगा, ऐसे ही लिखना पड़ेगा। क्लाइन फेल्टर सिंड्रोम में कुल जो होता है सैंतालीस इंटू चौवालीस प्लस एक्स एक्स वाई गुणसूत्र और टर्नर सिंड्रोम में 45 और इंटू चौवालीस प्लस एक्स ये गुणसूत्र होता है उपस्थित। समझ में आ गया ना? अगला प्रश्न, अगला क्या है प्यारे स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा कि नर जर्म कोशिकाएं किस विभाजन द्वारा शुक्राणुओं का निर्माण करती है। जो नरम नर्म जर्म कोशिकाएं होती हैं ये किस शुक्राणुओं द्वारा विभाजन करती है। तो यहाँ पे दूसरा नंबर ध्यान दीजिएगा प्यारे स्टूडेंट कि नर जर्म कोशिकाएं अर्धसूत्री विभाजन द्वारा शुक्राणुओं को क्या करती है बाबू, निर्माण करती है। जो शुक्राणु होते हैं उसका निर्माण करती है। अच्छे से समझ में आ रहा है ना? एक लाइन वाला जो प्रश्न होगा वो एक एक नंबर का होगा प्यारे स्टूडेंट। ग नंबर देखिए दूसरा का, परागकण मातृ कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी पाई जाती है सर? ये पेपर में एकदम ही पक्का पूछेगा, अच्छे से रिवीजन करके जाना प्यारे स्टूडेंट। क्या लिखेंगे इसका ग नंबर कि परागकण मातृ कोशिका में गुणसूत्रों की जो संख्या होती है भाई दो ही गुणित होती है, यानी कि दो एन होती है। ये याद रखना, क्या होती है? दो एन होती है। अच्छे से पढ़ के चले जाना। इसके बाद जो है घ नंबर क्या है प्यारे स्टूडेंट, घ नंबर उस एंजाइम का नाम बताइए बाबू, उस एंजाइम का नाम बताइए जो डीएनए अणु को खंडों में क्या कर देती है, तोड़ देता है। उस मतलब एंजाइम का नाम बताइए जो डीएनए का खंड होता है, डीएनए का यहाँ अणु होते हैं उसको क्या कर देता है, खंडों में तोड़ देता है। चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे घ नंबर कि विदलन एंजाइम क्या है प्यारे स्टूडेंट, विदलन एंजाइम्स, एंजाइम जैसे कि यहाँ पे देखिए एक्सोन्यूक्लिएज, एक्सोन्यूक्लिएज, यहाँ पे देखिए एंडोन्यूक्लिएज एवं प्रतिबंधन न्यूक्लिय, यहाँ पे देखिए एंडोन्यूक्लिएज डीएनए अणु को खंडों में क्या कर देता है बाबू, तोड़ देता है, अलग-अलग बांट देता है। ये विदलन एंजाइम, ठीक है ना, अच्छे से पढ़ लेना इसको। अगला क्वेश्चन दूसरा के क, एक कदम ही ये viral paper है बाबू, अच्छा से पढ़ के चले जाइएगा, इत्मीनान से पेपर में ज्यादा क्वेश्चन जब टकराएगा ना तो एकदम कहेंगे सर जो बताए थे आपने शाम को वीडियो में सेम क्वेश्चन फंस गया था सर। आप लोग बस अच्छे से मन प्रसन्न करके तैयार कीजिए। क्या है अंगा नंबर, कार्बन डाइऑक्साइड का स्थिरीकरण करने के करने के कारण पौधे को क्या कहते हैं भाई? इस प्रश्न को थोड़ा अच्छे से पढ़ के जाना कि कार्बन डाइऑक्साइड CO2 का स्थिरीकरण करने के कारण पौधे को क्या कह दिया जाता है, क्या बोला जाता है? तो ध्यान दीजिएगा अंग नंबर का क्या लिखेंगे प्यारे स्टूडेंट कि कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 का स्थिरीकरण करने के कारण पौधे को उत्पाद, उत्पाद यानी प्रोड्यूसर बोलते हैं उसको, कहते हैं। ये स्वपोषी होते हैं। क्या होते हैं? स्वपोषी, यानी कि ऑटो, ऑटो, ऑटोट्रॉफी, इसको स्वपोषी बोला जाता है। अच्छे से पढ़ के चले जाना। ये एक एक नंबर वाले क्वेश्चन थे। अब यहाँ से जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, तीसरा नंबर यानी कि लघु उत्तरीय। क्या होगा प्यारे स्टूडेंट? लघु उत्तरीय स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ से तीसरा का क नंबर ध्यान दीजिएगा कि पक्षियों में लिंग निर्धारण को स्पष्ट कीजिए। पेपर में इस बार एकदम है ना कि आईएमपी है, ये पेपर में एकदम पूछेगा कि पक्षी जो होते हैं ना, पक्षियों में लिंग का निर्धारण कैसे होता है, इसको स्पष्ट करके दिखाइए बाबू। चलिए ज्यादा भी नहीं लिखना है, टू द पॉइंट चलना है, ठीक है ना। यहाँ पे तीसरा के ग ध्यान दीजिएगा, आप सभी लोग ध्यान से देखिए कि पक्षियों में लिंग निर्धारण की कैपिटल जेड जेड से लेकर जेड डब्ल्यू क्रिया विधि पाई जाती है, ठीक है ना। इसमें चार, यहाँ पे देखिए सॉरी, इसमें नर समयुग्मकी, यहाँ पे थोड़ा सा इधर दिख नहीं रहा था, ठीक है, समयुग्मकी होता है जिसके दो लिंग गुणसूत्रों को जेड जेड से प्रदर्शित किया जाता है। अतः नर हमेशा समान प्रकार के ही युग्मक उत्पन्न करेगा। इसमें मादा विषमयुग्मकी होती है जिसके दो लिंग गुणसूत्र होते हैं, जैसे कि जेड डब्ल्यू से प्रदर्शित किया जाता है बाबू। अतः मादा दो प्रकार के अंडाणु या तो जेड गुणसूत्र युक्त या डब्ल्यू गुणसूत्र युक्त करती है, जो निषेचन पश्चात क्रमशः नर एवं मादा का निर्माण करती है। समझ में आ गया प्यारे स्टूडेंट? ऐसे ही पक्षियों में लिंग का निर्धारण होता है। अच्छा समझ लीजिएगा, थोड़ा सा गहराई से पढ़ के जाना। अगला क्वेश्चन जो है बाबू, यहाँ पे देखिए ख नंबर, तीसरा का ख है कि प्रतिरक्षा क्या है। पेपर में पूछेगा कि प्रतिरक्षा क्या है बाबू, तो यहाँ पे देना पड़ेगा, अच्छे से समझ लीजिए। देखिए ख नंबर, शरीर में सभी प्रकार के रोगजनकों और उसके उनके विषैले पदार्थ को के दुष्प्रभाव का प्रतिरोध। क्या होता है बाबू? प्रतिरोध करके समस्थिति का बनाए रखने की क्षमता होती है। इसे शरीर की प्रतिरक्षा यानी कि प्रतिरोध, प्रतिरोध क्षमता भी कहते हैं। समझ में आ गया? बस इतना लिख देंगे, थोड़ा सा आगे और डिटेल थोड़ा सा लिखेंगे। अगर चाहें तो आप इतना भी लिखेंगे तो नंबर मिल जाएगा, आप चाहें तो इतना भी लिखेंगे, क्योंकि पेपर में बस प्रतिरोध क्षमता पूछा है, प्रतिरक्षा पूछा है, बस इतना लिख देंगे ना, कहते हैं बस हो गया, इतना लिखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। हाँ आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए ग नंबर, वाटसन तथा क्रिक द्वारा प्रस्तुत डीएनए क्या है? डीएनए, डीएनए यानी कि द्विकुंडलित मॉडल का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाना है। चलिए <clears throat> सब लोग ध्यान से देखिएगा।
यहाँ पे जो आप फिगर देख रहे हो मेरे प्यारे स्टूडेंट, ऐसे ही पेपर में आपको डीएनए की द्विकुंडलित श्रृंखला बनानी है। कैसे बनाना है ध्यान दीजिए, जिससे कि आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे थोड़ा सा मैं एक पेंसिल का यूज कर लूं ताकि ये अच्छा दिखे, ठीक है ना। हाँ चलिए देखिए बाबू, यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये डीएनए की द्विकुंडलित संरचना होती है। सबसे पहले दो पट्टी होती है, एक पट्टी ये देख रहे हैं, ठीक है ना, एक पट्टी इसके साइड से है ना। सबसे पहले ध्यान दीजिएगा बाबू, इसमें क्या है कि यहाँ पे देखिए दो दिया है, पट्टी के बीच में एक पतला सा नली की तरह दिया है, दिया है कि नहीं दिया है बाबू, सब लोग देख रहे हैं ना। ऐसे ही पेपर में बनाना है। अब देखिए, अब यहाँ पे देखिए इसका जो बीच का गैपिंग है दोनों बीच के नली को, इसको क्या बोला जाता है, पाली न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं बाबू, पाली, यहाँ पे लिख दे रहा हूं, पाली न्यूक्ली, ठीक है, योटाइड, न्यूक्लियोटाइड है, ठीक है, पालीन्यूक्लियोटाइड। ये दोनों बीच, दोनों के बीच के नली जो है इसको पालीन्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। और ये जो दिया है A relations T, A relations T, G relations T, मतलब इस तरीके से संबंध जो बनाया है इसको बोला क्या जाता है बाबू, इसको नाइट्रोजन क्षार बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन क्षार बोलते हैं, ठीक है प्यारे स्टूडेंट। क्या बोलते हैं प्यारे स्टूडेंट, नाइट्रोजन क्षार। ऐसे ही पेपर में बना के आना है प्यारे बाबू। इसके बाद जो चलते हैं यहाँ पे, <clears throat> ये जो देख रहे हैं ना, यहाँ से शुरू होता है जो, यहाँ से मुख्य जो इसका यहाँ पे जो बिंदु है इसको केंद्रीय मुख्य कुंजी अक्ष बोला जाता है, केंद्रीय मुख्य मुख्य कुंजी अक्ष बोला जाता है। ऐसे ही जो भी पॉइंट्स हैं, जैसे भी गैजेट्स बने हैं, इसमें दीर्घ खांचा जो बना है, इस तरीके से आप लघु खांचा बनाएंगे। अब बढ़िया से एकदम सूटेबल करके इसी फॉर्मेट में अच्छे से आप लोग पेपर को शेड्यूल कर देंगे, अच्छे से लिख देंगे, ठीक है ना। फिगर बना लीजिएगा बढ़िया से। आगे चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन प्यारे स्टूडेंट क्या है, ध्यान दीजिएगा। आर्किड, यहाँ पे लिखा ना, आर्किड पौधा आम के पेड़ की शाखा पर उग रहा है भाई। आर्किड और आम के बीच, पेड़ के बीच पारस्परिक क्रिया को आप, आप कैसे स्पष्ट करेंगे, ये पेपर में पूछेगा इस बार, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप पेपर जब देख के आएंगे तो इस समझ में आएगा कि सर क्या बोले थे कि आर्किड पौधा आम के पेड़ की शाखा पर उग रहा है, आर्किड और आम के पेड़ के बीच पारस्परिक क्रिया को आप कैसे मतलब स्पष्ट करेंगे। आइए समझते हैं, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे घ नंबर की देखिए अधिपादप क्या है बाबू, अधिपादप आर्किड एवं आम के पेड़ के मध्य यह पारस्परिक क्रिया सहभोजिता अथवा परोपकारिता का उदाहरण कहलाती है, ठीक है ना। लिखेंगे पादप जगत में अधिपादप वे पादप हैं जो स्वपोषी हैं। क्या है, स्वपोषी, परंतु दूसरे पादप को पर उगते हैं। क्या है, आर्किड इसका मुख्य उदाहरण है, जैसे आर्किड का पौधा हो जाएगा।
अधिपादप, देखिए पादप स्थान पर जीवी है, ये एक दूसरे, ये देखिए बोल रहा है इसमें कि दूसरे पादप पर उगते हैं परंतु अपना भोजन स्वयं ही बनाते हैं और उस पादप को किसी भी प्रकार की हानि भी नहीं पहुंचाते। ये पादप अपनी आर्द्रता यानी ग्राही लटकने वाली जड़ों पर ही क्या कर लेते हैं, वायुमंडल के थ्रू अपना अवशोषण कर लेते हैं। बस इतना लिख दीजिएगा, ज्यादा बस नहीं लिखना है, टू द पॉइंट साफ साफ लिख दीजिएगा। समझ में आ रहा है कि ना मेरी बात? अच्छे से इतना लिख लीजिएगा, कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद जो है बाबू अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, अंग नंबर लिखा ना, ट्रांसजेनिक जीवों के दो उदाहरण लिखिए। ये पेपर में इस बार नहीं आएगा ये, क्योंकि सिलेबस से इसको थोड़ा हटा दिया था मैंने, इसको ले लिया था कि चलिए भाई इसको बच्चों को बता दूं कि ये आप लोग इसको याद करके अपना टाइम इन्वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि ट्रांसजेनिक जीव वाला इस बार नहीं आएगा, ठीक है, पूछेगा ही नहीं, साफ साफ इसको हटा दीजिए। आप देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न जो है, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को शेड्यूल करेंगे, एक एक क्वेश्चन को यहाँ से ध्यान से देखेंगे। क्या है प्यारे स्टूडेंट, क नंबर कि लघु बीजाणुधानी तथा गुरु बीजाणुधानी के बीच कोई तीन अंतर स्पष्ट करें। तीन गो अंतर बताना है और चलिए हम अंतर बताते हैं, ध्यान से देखिए। <clears throat> चार का क क्या है प्यारे स्टूडेंट, सबसे पहले तो पेपर में लिखने का तरीका समझिए कि लघु बीजाणुधानी तथा गुरु बीजाणुधानी के अंतर लिखना है, ठीक है। सबसे पहले एक साइड में लघु बीजाणुधानी, एक साइड में गुरु बीजाणुधानी, ठीक है। सबसे पहले लिखेंगे लघु बीजाणुधानी में कि एक परागकोश की दोनों पालियों में कुल चार, कितने बाबू, कुल चार लघु बीजाणुधानी पाई जाती हैं, जिसमें जिसमें क्या होता है, लघु बीजाणुधानी या परागकणों का निर्माण होता है, वहां पे नया परागकण बनता है। और गुरु में क्या होता है बाबू, एक अंडाशय में एक, दो, तीन या अनेक बीजाणु यानी कि या गुरु बीजाणुधानी पाई जाती हैं, जिसमें गुरु बीजाणुओं या भ्रूणकोश का निर्माण होता है। बस ऐसे अंतर लिख लीजिएगा मेरे डियर स्टूडेंट आप सब लोग। इसके बाद दूसरा लिखेंगे बाबू, इसमें लघु बीजाणु जनन की क्रिया होती है और इसमें गुरु बीजाणु जनन की क्रिया होती है। बस दोनों में थोड़ा ये ये डिफरेंस है। इसके बाद लघु बीजाणुधानी में पराग मातृ कोशिका से चार परागकणों का निर्माण हो जाता है, जबकि गुरु में क्या होता है कि गुरु बीजाणुधानी में एक गुरु बीजाणु मातृ कोशिका से एक भ्रूण कोशिका बस निर्माण होता है। तो बस ये स्क्रीनशॉट लगा लीजिए, क्योंकि ये अंतर एकदम पक्का है कि पूछेगा, अच्छे से पढ़ के जाना। अगला प्रश्न देखेंगे बाबू, यहाँ से क्या है इसमें चार के ख कि हमारे समाज में लड़कियां पैदा होने पर दोष केवल महिलाओं को दिया जाता है, बताइए कि यह क्यों सही नहीं है। चलिए इसका उत्तर आपको पेपर में अच्छे से छाप देना है। कैसे, देखिए बाबू, मानव में लिंग निर्धारण, मानव में दो प्रकार के गुणसूत्र पाए जाते हैं। पहला नंबर में बात करूं तो देखिए कि दैहिक या कायिक गुणसूत्र, ये कायिक लक्षणों का निर्धारण करते हैं। ये कायिक जो होते हैं लक्षणों का क्या करते हैं प्यारे स्टूडेंट, निर्धारण करते हैं। एवं संख्या जो होती है बाईस जोड़ी होती है। कितना होती है, बाईस जोड़ी। जबकि लिंग गुणसूत्र में देखिए बाबू यहाँ पे ये लिंग निर्धारण करने वाले जीन है जो संख्या में एक जोड़े होते हैं। क्या होते हैं? एक जोड़े बस होते हैं। यहाँ पे लिखेंगे लिंग निर्धारण कैसे होता है बाबू, तो यहाँ पे थोड़ा सा फिगर आपको समझ के तब बनाना है। जैसे यहाँ पे मैं डायरेक्ट यही चीज व्याख्या कर दिया है इस फिगर को ही। यहाँ पे क्या लिखेंगे कि एक्स एक्स विधि में स्त्री में दोनों लिंग गुणसूत्र एक्स होते हैं। क्या होते हैं? दोनों में लिंग गुणसूत्र में एक्स होते हैं। और मनुष्य में क्या होता है बाबू कि एक लिंग गुणसूत्र एक्स होता है और दूसरा जो होता है वाई होता है। अतः स्त्री में अंडा जनन के फलस्वरूप बने सभी अंडाणुओं में एक अगुणित सेट दैहिक गुणसूत्रों का और एक एक्स लिंग गुणसूत्र होता है, जैसे कि 22 प्लस एक्स होता है। क्या होता है? 22 प्लस एक्स होता है। अतः सारे अंडाणु एक समान होते हैं, इसलिए स्त्री को संयुग्मकी लिंग कहते हैं। समझ में आ गया ना? ऐसे लिख दीजिएगा प्यारे स्टूडेंट। और थोड़ा सा आपको यहाँ पे फिगर भाई बनाना पड़ेगा। देख लीजिए एक्स एक्स जो मादा होता है और एक्स वाई जो होता है नर होता है। मादा का मतलब स्त्री होता है, नर का मतलब मनुष्य वाला जी, ठीक है। यहाँ से कैसे बच्चे का निर्धारण होता है देख लीजिए। यहाँ पे मादा में क्या होता है, एक तरफ एक्स एक्स दोनों को बांट देंगे और नर में एक्स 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 और वाई को बांट देंगे। एक जो एक्स है यहाँ पे पुत्री का निर्माण करेगा, एक्स जो होगा पुत्र का, ठीक है। अब यहाँ पे चलेंगे, जो मादा में एक और एक्स होगा ये क्या करेगा, पुत्री का डबल एक्स आएगा तो पुत्री ही होगी, अगर एक और एक्स जो है एक्स वाई करेगा तो पुत्र हो जाएगा। इसी तरीके से अगर नर में बात करें, एक्स से निर्माण करेगा, अगर एक्स में एक्स मान लीजिए कि पुरुष से मिल रहा है और एक स्त्री से मिल रहा है, दोनों जब मिलेगा तो क्या लड़की होगी। अगर आप देखिए यहाँ पे मान लीजिए कि आपका एक्स मिल रहा है, ठीक है, मादा से, और वाई मिल गया पुरुष से लिंग गुणसूत्र, तो ये एक्स वाई मिलके दोनों हो जाएगा, तो इसलिए पुत्र जन्म लेगा। इस तरीके से कॉम्बिनेशन बनता है, बढ़िया से तैयार कर लेना। ये बस इतना लिख दीजिएगा, ठीक है ना, ज्यादा नहीं लिखना है। इसके बाद जो है अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, वायरल वायरल क्वेश्चन का सोल्यूशन हम इस वीडियो में देते हैं। एकदम धुआं करके आएंगे बाबू, अच्छे से पढ़ के जाना बस। <clears throat> एक संकर क्रॉस का प्रयोग करते हुए मेंडल के प्रभावित नियम की व्याख्या कीजिए। प्रभावित नियम क्या है मेंडल का, आइए समझते हैं। एक एक क्वेश्चन को बेजोड़ तरीके से हम तैयारी कराएंगे। यहाँ पे देखिए बाबू ग नंबर का प्रभाविता का नियम क्या है बाबू, प्रभाविता का नियम। इस नियम के अनुसार जब परस्पर विप्रयासी यानी विपरीत लक्षण वाले पौधे के बीच संकरण कराया जाता है तो एफ वन पीढ़ी की संतानों में जो लक्षण प्रदर्शित होता है यानी दिखता है उसे प्रभावी लक्षण कहते हैं। क्या बोलते हैं उसको? प्रभावी लक्षण कहते हैं। तथा जो लक्षण इस पीढ़ी की संतानों में प्रदर्शित नहीं होता उसे अप्रभावी लक्षण कहा जाता है। समझ में आ रहा है? इस नियम को मेंडल के एक संकर संकरण प्रयोग द्वारा समझा जा सकता है। समझ में आ रहा है ना? अब देखिए थोड़ा सा आगे समझना है प्यारे स्टूडेंट, एक संकर संकरण द्वारा प्रभाविता के नियम की पुष्टि कैसे की जाती है, इसको भी पेपर में लिखना ही पड़ेगा कि किसी जीव के मात्र एक तुलनात्मक अनुवांशिक लक्षण पर ध्यान केंद्रित करके <clears throat> जो संकरण कराया जाता है उसे एक संकर संकरण कहते हैं, ठीक है। जैसे उदाहरण की बात करूं तो मेंडल ने मटर के पौधे की लंबाई पर ध्यान केंद्रित करके अपने संकरण प्रयोग किए।
उन्होंने पाया कि जब शुद्ध लंबे पौधे जो टीटी का शुद्ध बौने पौधे स्मॉल टीटी के साथ संकरण कराया जाता है तो प्रथम संतानीय पीढ़ी जो होती है एफ वन में सदैव लंबे पौधे होते हैं। समझ में आ गया। इसके बाद बाबू साथ ही इन पीढ़, प्रथम पीढ़ी के लंबे पौधे में स्वपरागण करा के यहाँ पे उत्पन्न बीजों को जब पुनः बोया गया तो द्वितीय स्थानीय पीढ़ी जो एफ टू है के लंबे बौने दोनों प्रकार के पौधे मिले हैं। बस ऐसे ही आपको यहाँ पे थोड़ा सा फिगर, फिगर देख लीजिए प्यारे स्टूडेंट, सब लोग ध्यान से समझिए इस फिगर को। इससे एफ वन पीढ़ी हो जाएगी। यहाँ पे पी वन जो है ना, ये पीढ़ी बांट रहा है टीटी में, जो कि डबल टी रहेगा कैपिटल में, तो ये शुद्ध लंबा पौधा हो जाएगा, स्मॉल टी टी रहेगा तो ये शुद्ध बौना पौधा। इस दोनों को डिवाइड कर दिया गया है युग्मक के रूप में, जैसे इसको भी इसको भी। अब पीढ़ी वन में चलेंगे तो स्मॉल टी टी के बारे में बताया गया है, पीढ़ी टू में चलेंगे तो कैपिटल टी और स्मॉल टी के बारे में बताया गया है। ऐसे ही आपको भी फिगर बना देना है। और थोड़ा सा जानकारी ये भी रख लेना, बहुविकल्पी में पूछ सकता है कि लक्षण प्रा-, <clears throat> प्रारूपिक अनुपात क्या होता है, जैसे लंबे बौने पौधे का अनुपात क्या होता है तीन दशमलव एक या सॉरी तीन अनुपात एक। जीन प्रारूप का अनुपात क्या होता है, शुद्ध लंबा जो कैपिटल टी टी से प्रदर्शित करते हैं, जिसका वैल्यू वन के समान अनुपात, अनुपात में होता है। इसके बाद संकर लंबा जो होता है ये क्या होता है, कैपिटल टी स्मॉल टी बराबर दो के अनुपात में होता है। इसके बाद शुद्ध बौना जो होता है स्मॉल टी टी का वन के अनुपात में, और पूरे का रेजोल्यूशन निकालें वन अनुपात टू अनुपात वन के बराबर होता है। अच्छे से पढ़ लेना। अगला जो क्वेश्चन है प्यारे स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, <clears throat> चार के घर डीएनए कुंडलिनी की कौन सी विशेषता ने वाटसन व क्रिक को डीएनए प्रकृति के यानी कि सेमी कंजर्वेटिव रूप को क्या कर दिया, कल्पित करने में सहायक किया और इसकी व्याख्या भी कर दिया। इसको अच्छे से पढ़ के चले जाना। देखिए बाबू एक एक क्वेश्चन का निचोड़ जो है हम यहाँ पे देने की कोशिश में हैं। चलिए यहाँ से देखिए घ नंबर का क्या है प्रश्न में पूछा गया था कि डीएनए के दो रज्जु क्षार युग्मक में पूरक होते हैं, क्या करते हैं, पूरक होते हैं तथा एक दूसरे के विपरीत दिशा में होते हैं। क्या होते हैं, एक दूसरे के उल्टा दिशा में होते हैं। इस लक्षण ने वाटसन व क्रिक को डीएनए प्रकृति के अर्ध संरक्षी रूप को क्या किया, कल्पित करने में सहयोग किया। क्या किया, कल्पित करने में सहयोग किया। इसमें आगे देखिए, इसमें दोनों रज्जु अलग होकर टेम्पलेट के रूप में क्या करने लगे, कार्य करने लगे और नए पूरक रज्जु का निर्माण भी कर दिए। बस ऐसे आपको अच्छे से क्या करना है प्यारे स्टूडेंट, लिख लेना है। इसके बाद जो है प्यारे स्टूडेंट थोड़ा सा इसमें और भी लिखना पड़ेगा भाई कि देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे ध्यान से देखिए, मेसेलन, मेसेलसन, मेसेल्सन एवं स्टाहल, स्टाहल है, ठीक है ना, ने सन उन्नीस सौ अंठावन में ये कोलाई, कोलाई जीवाणु पर नाइट्रोजन के प्रयोग द्वारा क्या किया कि अर्ध संरक्षी।
द्विगुणन का प्रयोग प्रमाण दिया और इस प्रयोग के अंतर्गत उन्होंने जीवाणु कोशिका को पहले भारी नाइट्रोजन यानी एन फिफ्टीन के संवर्धन माध्यम में कुछ पीढ़ियों तक क्या किया, संवर्धित किया। इसके उपरांत इन्हें सामान्य हल्के नाइट्रोजन एन फोर्टीन के मध्य में स्थानांतरित यानी क्या कर दिया, स्थानांतरित कर दिया, बदल दिया। बस इतना लिख दीजिएगा अच्छे से। चलिए बाबू आगे का क्वेश्चन जो है फाइव नंबर का क से ध्यान दीजिएगा, क्या बोला इसमें कि मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए। देखिए मलेरिया जो होता है ना, उसके जीवन चक्र होता है, उसके जीवन चक्र का पूरा जो है साफ साफ नामांकन चित्र बनाना है। चलिए ध्यान दीजिएगा, ऐसे ही बना के आना आपको अच्छे से। पहले तो थोड़ा सा दो लाइन लिखेंगे, क्या लिखेंगे कि प्लाज, देखिए प्लाज, प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोअन मलेरिया का रोगजनक या परजीवी है, इसका संक्रमण मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। बस इतना लिख लेंगे। और इसमें क्या होता है, ये फिगर आपको बनाना पड़ेगा। ये जो आप फिगर देख रहे हैं बाबू, इसको बनाना पड़ेगा जीवन चक्र का पूरे अच्छे से छोटे छोटे साइज में इसका फोटो जो है ऐसे ही क्रम में बनाना पड़ेगा, इसका नाम भी लिखना पड़ेगा अच्छे से। आप लोग मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र के बारे में बना के अच्छे से लिख दीजिएगा, बस ऐसे ही लिख देना है, ठीक है। हाँ चलिए आप लोग अच्छे से इसको तैयार कर लेना। अब आगे की बात करूंगा, इसको डेटली में मैं आपको पीडीएफ के थ्रू भेज देता हूं, वहां से तैयार कर लेना। इसके बाद जो है पांच के ख नंबर पे जैविक यानी जीव विज्ञान, इसमें जीव विज्ञान के अध्ययन ने संक्रामक रोगों को क्या किया, नियंत्रित करने में किस प्रकार हमारी सहायता किया है, इसको आप व्याख्या कीजिए। चलिए इसको हम अभी बताते हैं, ध्यान दीजिए कैसे लिखेंगे। पहले नंबर <clears throat> क्या लिखेंगे बाबू कि जैविक के अध्ययन से संक्रामक रोगों के वाहकों का पता चला है। क्या चलता है, पता चलता है। दूसरा नंबर, जैविकी के अध्ययन से ही पता चलता है कि संक्रामक रोग के कारक क्या है, वह इसकी जीवन चक्र कैसे चलता है। बस इतना लिखेंगे, फिर थोड़ा सा और इधर लिख लेंगे, ध्यान दीजिएगा। क्या लिखेंगे, तीसरा नंबर, रोग वाहकों के नियंत्रण के उपाय पता चलते हैं। इसके बाद चौथा लिखिएगा, संक्रामक रोगों को पहचानने में मदद मिलती है। इसके बाद पांचवा देखिए, संक्रामक रोगों के उपचार हेतु दवाइयां व टीके विकसित करने में सहायता मिलती है। बस पांच से लिख दीजिएगा, अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद ग नंबर देखिए बाबू, क्या है इसमें कि जैव उर्वरक किस प्रकार के मृदा की उर्वरकता को बढ़ाता है, यानी कि उसकी जो शक्ति है बढ़ने की, उसको कैसे मतलब बढ़ाता है। इसमें भी ध्यान दीजिएगा, ज्यादा बस मत लिखिएगा, अच्छे से ग नंबर का आंसर देखिए। देखिए विभिन्न प्रकार के जीव अपनी जैविक क्रियाओं के द्वारा मृदा में पोषक पदार्थ की यानी मात्रा में वृद्धि करते हैं। जैसे जितने भी जीवधारी हैं पृथ्वी पर मल मूत्र करते हैं, उसके थ्रू जो है पोषक पदार्थों में मात्रा में वृद्धि होती है, जो पादपों की वृद्धि के लिए उत्तरदायी होते हैं, पेड़ पौधों में मददगार होते हैं, इन्हें ही जैव उर्वरक कहते हैं। समझ में आ गया। इसके बाद जो है बस इतना पूछा था ना कि जैव उर्वरक किस, किस प्रकार की मृदा को उर्वरकता को बढ़ाता है, बस इतना लिख देंगे। इसके बाद अब आगे थोड़ा सा लिखेंगे कि सूक्ष्म जीव वे जीव होते हैं जो मृदा की उत्प-, उत्पादन शक्ति बढ़ाते हैं। ये फसल को अकार्बनिक पोषक पदार्थ यानी क्या करते हैं, उपलब्ध कराते हैं, जैसे राइजोबियम, नास्टाक आदि ये सभी होते हैं। इसमें थोड़ा सा एक लाइन लिख दीजिएगा कि ये, ये तीन प्रकार के होते हैं, बस नाम लिख दीजिएगा। क्या, नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु और साइनोबैक्टीरिया, इसके बारे में एक लाइन या दो लाइन, एक लाइन लिख दीजिए यहाँ तक। कैसे कि ये स्वतंत्र, स्वतंत्र जीवी व सहजीवी सूक्ष्म जीवी जीव होते हैं, बस लिख दीजिएगा इतना, ज्यादा नहीं लिखना है बस। दूसरा नंबर फास्फेट जीवाणु, ये पा, ये पादपों द्वारा अवशोषण के लिए घुलनशील <clears throat> देखिए मृदीय फास्फेट को <clears throat> देखिए घोलने के लिए क्या करते हैं, फास्फेट एंजाइम स्रावित करते हैं। बस थोड़ा थोड़ा लिखना पड़ेगा बाबू। यहाँ पे तीसरा नंबर देखिए कि माइको, माइकोराइजा यह अधिकांश वनीय पादपों में होता है। यह कार्बनिक पदार्थ में से पोषक पदार्थ को क्या करता है, अवशोषण भाग में ले जाता है। बस इतना लिख दीजिएगा, ज्यादा नहीं लिखना है, बस कंप्लीट टू द पॉइंट चलिएगा। इसके बाद क्या है देखिए वैकुलोवा, क्या लिखा है, वैकुलोवा यरेसिस, वैकुलोवारेसिस क्या है इसके बारे में आप डिफाइन कीजिए। इस देखिए बाबू कैसे इसको पहले लिखेंगे, ध्यान दीजिएगा कि वाइलो, वाइकुलोवायरसिस क्या है, इसको मुख्य देखिए लिखेंगे मुख्यतः न्यूक्लियर देखिए पॉलीहाइड्रोसिन विषाणु यानी कि रोगजनक कीटों एवं अन्य आर्थ्रोपोडियन पोडियन जंतुओं को नष्ट करने के लिए उपयोगी है। और विश्व स्वास्थ्य संगठन जो कि बोलते हैं डब्ल्यू एच ओ तथा भोज्य एवं कृषि संगठन यानी कि बोलते हैं एफ ए ओ ने क्या किया है, बाइकुलोवायसिस को यानी कि कीटनाशक के रूप में उपयोग में लाया है और जाने के समर्थक भी किया है। और क्योंकि ये पादप जो होते हैं यहाँ पे देखिए स्तनधारियों, पक्षियों अथवा अन्य जीवों पर क्या होते हैं, हानिकारक प्रभाव नहीं डालते हैं। बस ऐसे लिख दीजिएगा, हो जाएगा ना बाबू, अच्छे से समझ लीजिएगा। यहां से समझिए क्या है क्वेश्चन नंबर छह नंबर, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए। इसमें टिप्पणी देना है बाबू, ठीक है ना, बढ़िया समझिए। पीसीआर पे टिप्पणी आएगा, एकदम आईएमपी है। क्या पूछेगा, पीसीआर क्या है, पीसीआर के बारे में आपको टिप्पणी लिखने के लिए बोलेगा। इसके बाद प्रतिबंधन एंजाइम पे भी टिप्पणी लिखने के लिए बोलेगा। दोनों को अच्छे से पढ़ के चले जाना, दोनों को अच्छे से पढ़ लेना बाबू। अभी हम बताएंगे कैसे इसको तैयार करना है। बस ख नंबर देखिए, जैव प्रौद्योगिकी का कृषि क्षेत्र में क्या उपयोग है, इसको भी अच्छे से पढ़ लेना। जैव प्रौद्योगिकी का कृषि के क्षेत्र में क्या उपयोग है, इसको पढ़ लीजिएगा। इसके बाद देखिए ग नंबर, पारजीनी जंतु से आप क्या समझते हैं, कोई एक उदाहरण बताइए, अच्छे से पढ़ के चले जाइए। घ नंबर कि नहीं दो पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखिए, जैसे कि रेड डाटा बुक पे पढ़ लेना, इसके बाद परजीविता पे, ये दोनों थोड़ा थोड़ा लंग है लेकिन बाबू ये आपको अच्छे से पढ़ के ही जाना पड़ेगा। रेड डाटा बुक, इसके बाद परजीविता को, दोनों को अच्छे से पढ़ लेना, सौ परसेंट पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। इसके बाद जो है आपका यहाँ पे तीसरा नंबर, यहाँ पे देखिए भूमि की उर्वर शक्ति बढ़ाने पर दलहनी पौधे की भूमिका बताइए, इसको पढ़ लीजिए। इसके बाद दीर्घ उत्तरीय है, यहाँ पे दीर्घ छूट गया लेकिन दीर्घ उत्तरीय प्रश्न एक एक करना है, इसमें से ध्यान दीजिएगा। लिखा है कि मनुष्य के नर जनन तंत्र का संचि सचित वर्णन कीजिए और इसमें शुक्राणु कहाँ स्थित रहते हैं इसको बताइए। <clears throat> देखिए इसको कैसे बताएंगे, सबसे पहले तो पेपर में इसको फिगर को बनाना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा प्यारे स्टूडेंट, फिगर को अच्छे से बनाना पड़ेगा। इसमें जो है बाह्य परत जो है इसको पूरा अच्छे से बना लेंगे। और शुरू कैसे करेंगे, यहाँ से सबसे नीचे जो है वृषण की खोल होता है, ये जो खोल है ना इसी से स्टार्ट करते हैं। वृषण की क्या है, खोल है। इसके बाद ये वाला जो है अंड की तरह ये वृषण कहलाता है। ये जो है हम लोग का ये शिश्न कहलाता है बाबू, क्या है ये शिश्न है। ये शिश्न के अंदर से जो नली आती है इसको मूत्र मार्ग बोलते हैं प्यारे स्टूडेंट। यहाँ पे चलेंगे, ये जो है शुक्रवाहिका है, क्या शुक्रवाहिनी बोलते हैं इसको, इस वाले भाग को शुक्रवाहिनी बोलते हैं। ये वो जो है अपशिष्ट जो हम जल पीते हैं अपशिष्ट होके निकल के इकट्ठा होता है जहाँ पे, इसको बोला जाता है मूत्रालय, यानी कि यहीं पे आकर के इकट्ठा होता है, तब हम लोग लास्ट में इसको मूत्रालय के बाहर स्रावित कर देते हैं। यहाँ पे देखिए शुक्रा शुक्राशय होता है, ये क्या है पतली सी नली की तरह दिख रहा है, ये शुक्राशय है। इसके बाद प्रोटेस्ट ग्रंथि, ये जो थोड़ा बदबूदार होती है ब्लैक जो दिया है ना, ये प्रोस्टेट ग्रंथि होती है। एम्पुला जो होता है इसके ठीक पास में होता है और मलाशय होता है यहाँ से। तो ये अच्छे से इस फिगर को समझ लीजिए, ऐसे ही पेपर में बना के आना है नर जनन तंत्र का। क्या है नर जनन तंत्र का। चलिए ध्यान दीजिएगा, <clears throat> अथवा में भी दिया है प्यारे स्टूडेंट कि पुष्पी पादपों में लघु बीजाणु जनन का सचित्र वर्णन कीजिए। पुष्पी पादप में जो है लघु बीजाणु जनन का यह क्या करना है, यहाँ पे वर्णन करना है, सचित्र वर्णन। तो बढ़िया से कर लेना, जो इंपॉर्टेंट फिगर वाला मैं बता देता हूँ, अच्छे से बस पढ़ के चले जाना। इसके बाद जो देख रहे हैं आप यहाँ पे क्वेश्चन आठवां नंबर क्या है बाबू, आठवां नंबर क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिए कि अनुवांशिक कूट क्या है बाबू, अनुवांशिक कूट क्या है, इसकी मुख्य विशेषता का वर्णन कीजिए। ये पेपर में पक्का पूछेगा, पूछेगा ही पूछेगा। अथवा में भी ये दिया है, कोई एक कर लेना इसमें से। जैसे मेंडल के लक्षणों के पृथक्करण नियम क्या है और चेकर बोर्ड द्वारा आरेखीय निरूपण सहित वर्णन कीजिए। इसे युग्मकों की शुद्धता का नियम भी क्यों कहते हैं ये बताइए। अच्छे से पढ़ लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में दे रहे हैं। जो भी बच्चे नहीं पढ़ेंगे पछताएंगे बाबू, कल बोल रहे हैं ना, अच्छे से पढ़ के जाना। कहीं से भी इस वीडियो का क्वेश्चन खोज लीजिएगा, मैं तो इसका सोल्यूशन भी अभी लाइव लेके आ रहा हूँ बस एक घंटे में, ठीक है।
वाटसन एवं क्रिक द्वारा प्रस्तुत द्विकुंडलित डीएनए की संरचना का वर्णन कीजिए। अथवा में भी दिया है कि किसी भौगोलिक क्षेत्र में जाति क्षति के मुख्य कारण क्या होता है, इसको भी बताइए। एक कदम ही चीज जो मैं बताया हूँ आज की इस वीडियो में, viral paper है, अच्छे से पढ़ के चले जाना। जो भी क्वेश्चन आप लोग को समझ में नहीं आता है अच्छे से वीडियो किसी न किसी तरीके से तैयार कर लीजिए, कोई भी क्वेश्चन मिस मत करना, कोई भी मिस मत करना, क्योंकि कल जो है 29 फरवरी है और कल ये पेपर में पक्का छप के आएगा। तो वीडियो को प्यारा सा लाइक कर दीजिए, चैनल पे बहु नहीं है तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, क्योंकि अभी आगे का जो केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, सारे क्वेश्चंस का यहाँ पे भरमार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का लगेगा। पीडीएफ भी टेलीग्राम पे सेंड करेंगे, जाइए वहां पे सब लोग जुड़ जाइए। Thanks for watching Babu.